वीडियो को कहाँ पर होस्ट करें, ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो मुझसे बहुत बार पूछा गया है कि हमें वीडियो को होस्ट करना है, क्या शेयर्ड hosting पे करें, मैनेज पे करें, कहाँ पे करें। तो आज मैं आपको एक ऐसा सॉफ्टवेयर बताने वाला हूँ, एक ऐसा टूल बताने वाला हूँ जो अभी Lifetime deal के ऊपर है ऑन appsumo, जहाँ पे आप लोग ईजिली अपने वीडियोस को अपलोड कर सकते हो, उसको एक्सेस भी कर सकते हो on any platform. Hi guys, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल, SaaS और ब्लॉगिंग के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं एक appsumo डील के बारे में जिसका नाम है Gumlet. ये अभी appsumo पे चल रही है। क्या है ये? ये एक video hosting platform है। आ, पहले मैं समझाऊँ, पहले ये समझो कि आपको वीडियो कहाँ पर अपलोड नहीं करने चाहिए। अपनी शेयर्ड hosting में नहीं करना है आपको, आपको अपनी मैनेज hosting में नहीं करना है। मतलब those are for files, for WordPress, for H T M L, for P H P files, for the logic. वहाँ पर एसेट्स नहीं स्टोर करते हैं जैसे कि वीडियो, वो उसके लिए नहीं है। उस पर स्टोर करोगे आपकी वेबसाइट डाउन चली जाएगी। तो उसके लिए एक सेपरेट प्लेस होती है, जैसे अमेज़न की एस थ्री बकेट हो गया, वहाँ पे सेव कर लो, या यूट्यूब हो गया, वीमियो हो गया, विस्टिया हो गया। वैसे ही Gumlet भी एक सॉफ्टवेयर है जो अभी appsumo की डील के ऊपर चल रहा है। ये आपको एक प्लेयर दे देगा आ, कुछ इस तरीके से, आ, जैसे ये प्लेयर है, आप इस तरीके का आपको वीडियो प्लेयर मिल जाएगा एंड you can control, ये पूरा बार मिल जाएगा, स्पीड, क्वालिटी और एक ब्रांडिंग भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो if you want to. Pricing के बारे में पहले यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं। It starts with dollar forty nine. लगभग सारे प्लान यहाँ पर सेम ही है, सिर्फ यहाँ पर वीडियो स्टोरेज और स्ट्रीमिंग बैंडविड्थ का डिफरेंस है। तो डिपेंड करता है कि आपको क्या रिक्वायरमेंट हो, उस हिसाब से you can choose the plan. और अगर आपको फोर के चाहिए तो you need to go to tier five. यहाँ पर आपको फोर के वीडियो रेजोल्यूशन का सपोर्ट मिल जाएगा इन टीयर फाइव। और जो इसकी यहाँ पर रेगुलर प्राइसिंग है that starts with dollar ten. Growth plan यहाँ पर आपको मिल रहा है जो कि डॉलर सिक्सटी पर मंथ वाला है, वो यहाँ पर आपको डॉलर फोर्टी नाइन में लाइफ टाइम मिल रहा है। तो डील तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी साउंड कर रही है, लेकिन देखते हैं कि इसके फीचर्स कैसे हैं और क्या ये वर्थ it है कि नहीं। जैसे ही हम लोग यहाँ पे लॉगिन करेंगे कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस दिखेगा। वीडियो सेगमेंट में जाओगे, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिख जाएगी। अब क्या करना है, पहले यहाँ पर होता है कलेक्शन। कलेक्शन आपको पहले यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा, उस कलेक्शन के अंदर आपके सारे वीडियोस अपलोड होंगे। तो पहले यहाँ पे कलेक्शन हम लोग देख लेते हैं। ऐड न्यू कलेक्शन, कलेक्शन का नाम देता हूँ मैं के पी डेमो टू। और कैसे यहाँ पे मैं वीडियोस को अपलोड करूँगा, प्रॉक्सी के अपलोड के कि अमेजोन एस थ्री बकेट के, कैसे मैं अपलोड करूँगा, तो I select direct upload, मैं डायरेक्टली अपलोड करूँगा। वीडियो प्रोफाइल डिफ़ॉल्ट वाली सिलेक्ट कर लेता हूँ। वीडियो प्रोफाइल पे अभी मैं और आगे भी आऊँगा। तो ये यहाँ पर मेरा कलेक्शन बन गया है। कलेक्शन को पहले मैं अभी यहाँ पर एडिट करना भी आपको बता देता हूँ। I click edit collection and then यहाँ पर प्लेयर सेटिंग्स पे प्लेयर आपका कैसा दिखेगा वो आप लोग डिसाइड कर सकते हो। प्रीलोड करना है कि नहीं करना है ये सिलेक्ट कर देना, तो यूज़र को ज़्यादा अच्छी स्पीड मिल जाएगी। S E O, auto play on off, colour क्या होना चाहिए प्लेयर का, जैसे अगर मेरी ब्लू थीम है तो मैं ब्लू यहाँ पे सिलेक्ट कर दूंगा। Dynamic watermark you can on off, ये क्या होता है वो मैं आगे बताऊंगा आपको। डी आर एम प्रोटेक्शन चाहिए नहीं चाहिए, पावर्ड बाय Gumlet का option you can turn on off, क्यों डालना है वो नहीं डालना मुझे। चैनल सेटिंग्स हो जाएगी यहाँ पर बेसिक, और बाकी video protection and you can delete this collection. तो कलेक्शन में basically you can have the settings for players. Next होती है यहाँ पर profile. Profile, I will click add profile and K P demo two profile. और यहाँ पर यू कैन सिलेक्ट कि आपको वीडियोस किस किस फॉर्मेट में चाहिए। फॉर एग्जांपल टू के में चाहिए, फोर के में चाहिए और मतलब टू फोर्टी पी में चाहिए, तो कौन कौन से फॉर्मेट में आपका वीडियो कन्वर्ट होना चाहिए। जितने ज़्यादा फॉर्मेट सेलेक्ट करोगे उतनी ज़्यादा यहाँ पर आपकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो भी कंज्यूम करेगा। एंड देन इसके बाद D R M protection if you want to enable it, अगर ऑनलाइन कोर्सेज वगैरह बना रहे हो तो यू कैन इनेबल इट। और बाकी जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है that is good enough. And if you want to have overlay, कि अगर आपको यहाँ पे लोगो चाहिए तो आप अपने लोगो का यूआरएल डाल दो, बता दो कि कहाँ पर ये असाइन करना है, and then you can set height width और ओवरले टेक्स्ट वगैरह भी यहाँ पर सेट कर सकते हो। जनरल सबटाइटल्स, ठीक है, क्रिएट प्रोफाइल, ये मेरी यहाँ पे प्रोफाइल बन गई है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर वीडियो अपलोड करेंगे। उसके लिए we will go to video C M S and then यहाँ पर ये हमारा कलेक्शन आ चुका है। जैसे के पी डेमो टू था तो ये कलेक्शन है मेरा। I click process new video and कौन सी प्रोफाइल पे वो मैं सिलेक्ट कर दूंगा। Then you will have to click next. इसके बाद you can click on device या फिर गूगल ड्राइव जहाँ पर भी है, डिवाइस पे ये वाला वीडियो है, and then upload one file, that's it. ये अपलोड कर देगा एंड देन उसके बाद उसको प्रोसेस करके अलग अलग फॉर्मेट्स में कन्वर्ट कर देगा अलग अलग रेजोल्यूशंस के लिए। जब तक ये वीडियो अपलोड हो तब तक मैं बाकी वीडियो मैनेजमेंट के बारे में बात कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल ये वीडियो है, I click on full details. ये बेसिक यहाँ पर आपका प्लेयर किस तरीके से दिखेगा वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। एंड देन रेजोल्यूशंस कौन कौन से रेजोल्यूशंस में है, कितनी ये स्टोरेज ले रहा है। फॉर एग्जांपल ये मुझे बता रहा है कि जो थ्री सिक्सटी पी वाला वर्जन है उसने इतनी स्टोरेज ली है, सेवन ट्वेंटी पी ने नाइन्टी फाइव एम बी लिया है, और ऑडियो के लिए कितना स्पेस ले रहा है, और पूरा ये वीडियो कितनी मेरी स्टोरेज स्पेस खा रहा है ये मुझे बता देगा। एंड देन यहाँ पर ये शेयरेबल का लिंक मिल जाएगा, you can click copy and किसी को भी ये भेज सकते हो, that can watch, the person can watch it anywhere any time. इस तरीके से इसको भेजा जा सकता है। और ये जो अभी यहाँ पर अभी आपको दिख रहा है, लेट्स गो बैक, ये जो रेड रेड सा दिख रहा है, दिस इज़ डायनामिक वाटरमार्क। मैं नहीं चाहता कि कोई भी इसको स्क्रीन में कॉपी करे, तो ये डायनामिक वाटरमार्क मैंने ऑन कर दिया है ताकि किसी को भी यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड उसको नहीं कर पाए। तो ये एक सिक्योरिटी के लिए फीचर है, डीआरएम प्रोटेक्शन है यहाँ पर। और यहाँ पर आपको पासवर्ड भी मिल जाता है, पासवर्ड भी ऐड कर सकते हो फॉर सिक्योरिटी। चैप्टर्स ऐड कर सकते हो, जैसे इस वीडियो में आपको नीचे चैप्टर्स दिख रहे होंगे, यूट्यूब पे चैप्टर्स होते हैं नीचे, जो आप स्क्रॉल करते हो वो अपना माउस माउस पॉइंटर नीचे लेके जाओगे तो वो चैप्टर्स आ जाते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर भी we have chapters. And then call to action है यहाँ पर कि मैं यहाँ पे विजिट वेबसाइट यूआरएल दे सकता हूँ और एक बटन आ जाएगा वीडियो पे बेसिकली जिसके थ्रू यूज़र इंटरेक्ट कर पाएगा। जैसे ये है, फुल स्क्रीन में दिखाता हूँ, ये ऊपर टॉप राइट कॉर्नर पे जो आपको दिख रहा है विजिट वेबसाइट, ये मेरा कॉल टू एक्शन है। इसके बाद प्लेयर सेटिंग्स, अगर आपको सिर्फ इसी प्लेयर की सेटिंग चेंज करनी है, जैसे एक तो हमारी डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स हो गई जो हमने कलेक्शन में डाल के रखी, लेकिन अगर आपको सिर्फ इसी प्लेयर की सेटिंग्स को चेंज करना है, जैसे डायनामिक वाटरमार्क मुझे ऑफ कर देना है, तो I click save changes and then I will go back to my video, video C M S, this tips for freelancers.
और अब इसमें से वो डायनामिक वाटरमार्क ऑफ हो चुका है। देन यहाँ पर हम लोग वीडियोस को इंपोर्ट भी कर सकते हैं फ्रॉम वीमियो, उसकी इंपोर्ट के ऑप्शंस है। उसके बाद यूजेज एनालिटिक्स में आपको दिख जाएगा कि कितना यूज़ हुआ है, streaming usage, storage usage, transcoding, वो सब आपको यहाँ पे दिख जाएगा। Then we have video analytics. Getting started पे जाओगे तो यहाँ पर आपको वेब, आईओएस, एक्सो प्लेयर मतलब एंड्रॉयड, इन सब की यहाँ पर आपको एस डी केज मिल जाएगी, ताकि आप लोग अच्छे से यहाँ पर इसके एनालिटिक्स को ट्रैक कर सको, अच्छे से सेटअप कर सको। देन इनसाइट्स पे जाओगे तो यहाँ पर इनसाइट के डैशबोर्ड और रिपोर्ट्स आपको आप लोग ऐड कर सकते हो। जैसे मैंने कहा कि मुझे टोटल व्यूज़ से आप बताओ, ब्रेक डाउन बाय ब्राउज़र, तो ये उस हिसाब से मुझे रिपोर्ट दे देगा। If I want to create it तो मैं यहाँ पे सेव कर दूँगा। तो ये मेरे इनसाइट डैशबोर्ड्स में आपको ये एक अनटाइटल्ड रिपोर्ट यहाँ पे मिल जाएगी, इसको मैं एडिट वगैरह कर सकता हूँ। तो इस तरीके से यहाँ पे you can create different reports as per your needs. तो रिपोर्टिंग के यहाँ पे वैसे बहुत अच्छे ऑप्शन है, जिनको ज़्यादा जाना है वो लोग जा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आ जाता है इमेजेस। इमेजेस का यहाँ पे सी डी एन मिलता है। तो सोर्सेज में मैंने एक यहाँ पे सोर्स बना के रखी है। If I can if I can click new source तो ये मुझे बता देगा कि मुझे कौन सी वेबसाइट के लिए चाहिए। जैसे अगर आपको मुझे वर्डप्रेस के लिए चाहिए, WordPress is one of the most common website builder out there, C M S out there, तो मैं यू आर एल डाल सकता हूँ, एक सब डोमेन डाल सकता हूँ। और जैसे कि ये वाली सोर्स मैंने बनाई है, ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे बन जाएगी। ये रही मेरी वेबसाइट, दिस वन। ये अभी फ़िलहाल मैंने इस पर इमेज सी एम एस लगा दिया है। तो if I go to some C D N finder, I will just enter this name, I will click run C D N finder. तो जो मेरी इमेजेस है वो इसके यहाँ पे सी डी एन से आ रही हैं। ये रहा, तो ये यहाँ से आ रहा है मेरा K P demo Gumlet dot I O Fastly से, और ये भी यहाँ पे फास्टली से डिलीवर हो रहा है। तो ये मेरा सी डी एन से यहाँ पे डिलीवर हो रही है मेरे इसकी इमेजेस, ये जो भी आपको इमेजेस दिख रही हैं। तो ये आपको मिल जाता है। सी डी एन कितना मिलता है appsumo डील पे आपको ये जो फ्री प्लान वाला है thirty G B bandwidth per month का, इस, इस रिसोर्स के अंदर आपको ये सी डी एन मिल जाएगा। और इसमें हम लोग यहाँ पे बेसिक सेटिंग्स कर सकते हैं। एनालिटिक्स आप लोगों को दिख जाएगा कि कितनी बैंडविड्थ आपकी यहाँ पे बची है because of the C D N. तो अभी तक मेरी इसने टेन एम बी बचा दिया है, बट जैसे जैसे ये जैसे इस पर यूज़र्स ज़्यादा आएंगे तो ये काफ़ी सारी बैंडविड्थ यहाँ पे कंज्यूम करता है। तो सी डी एन यूज़ करना वैसे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आज के टाइम पे। देन मॉनिटरिंग पे यू कैन सेट अलर्ट, जैसे यहाँ पर भी हम लोग अलर्ट सेट कर सकते हैं। जैसे I can go to video monitoring alerts. Alerts में कोई यहाँ पर जैसे लिमिट मेरी क्रॉस हो रही है, मैंने कहा streaming minutes is above 500 minutes, frequency daily. तो अगर यहाँ पर मेरी स्ट्रीमिंग मिनट्स 500 के ऊपर पहुँच गए तो मुझे यहाँ पे ईमेल आ जाएगा कि ठीक है आपकी स्ट्रीमिंग लिमिट जा रही है, देख लो कि कहाँ जा रही है, या फिर प्लान को अपग्रेड कर लो बिफोर इट गोज़ डाउन. और अब मैं बाकी सेटिंग्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे बेसिक सेटिंग्स आ जाती है बिलिंग के लिए। Manage users, you can manage users from here. If you want to add a new user that can be done here. कौन सा रोल होना चाहिए, और वेब हुक्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, तो you can add a web hook, Pabbly वगैरह या कुछ भी जो भी आपका प्लेटफॉर्म है, जेपियर वगैरह। एंड जैसी वीडियो का यहाँ पे स्टेटस चेंज होगा तो ये वेबहुक से आपको आप लोग ये ले सकते हो, अपने इंटीग्रेशंस में उसको ले सकते हो। And then D R M credentials, अगर आपको डी आर एम सेटअप कर रहे हो तो यहाँ पर आपको एप्पल का फेयर प्ले सर्टिफिकेट चाहिए रहेगा। अगर वो आपको आई ओ एस या फिर सफारी ब्राउज़र पर चलाना है तो ये आपको पहले यहाँ पर लेना पड़ेगा। कैसे इंस्ट्रक्शंस है वो आपको मिल जाएंगे और सपोर्ट इनका काफ़ी अच्छा है, तो सपोर्ट से भी आप ये पूछ सकते हो, वहाँ से भी आपको ये मिल जाएगा। Coupons you can add here, और बाकी तो यहाँ पे बेसिक सेटिंग्स है सारी। नाउ मैंने मेन फीचर्स आपको यहाँ पे सारे एक्सप्लेन कर दिए हैं। Before I jump on to pros and cons, अगर अभी तक आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। कुछ प्रोज के इसके बारे में बात करूँ तो स्पीड यहाँ पर काफ़ी अच्छी देखने को मिली है, यूआई बहुत अच्छी है इसकी, इमेजेस अपलोड का फीचर भी मिल जाता है, फेसबुक पिक्सल आईडी भी यहाँ पर आप लोग सेट कर सकते हैं, तो अगर आपको रीटारगेटिंग वगैरह करना है उसके लिए काफ़ी अच्छा है। सिक्योरिटी के अच्छे फीचर्स हैं, लोगो अपना ऐड कर सकते हो, डायनामिक वाटरमार्क डाल सकते हो, डीआरएम का ऑप्शन भी अवेलेबल है। कुछ कॉन्स के बारे में बात करूं तो वैसे तो मुझे इसके बहुत ज़्यादा कुछ कॉन्स नहीं मिले हैं। एक जो छोटा सा कॉन है वो ये है कि आ, मैं यहाँ पे स्टोरेज लोकेशन सेलेक्ट नहीं कर सकता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट जो भी वीडियोस अपलोड होंगे वो सबसे पहले अपलोड होंगे यूएस में, एंड यूएस के सर्वर पे अमेजॉन एस थ्री का जो सर्वर है यूएस का उस पर। मैं ये नहीं बोल सकता हूँ कि आप इंडिया पे अपलोड करो, मुझे इंडिया में चाहिए, तो उसका ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। लेकिन जो इनका सीडीएन है वो काफ़ी अच्छा है, तो for most of the users it won't be a problem जब तक स्पीड अच्छी मिल रही है, एंड मेरे हिसाब से स्पीड अच्छी मिल रही है, तो सीडीएन की वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी लोगों को। Now coming on to the bottom line, I think काफ़ी अच्छी video hosting है। अगर आपको वीडियो को होस्ट करना है, फ्यूचर में भी सोच रहे हो तो ये एलटीडी लेके रख लो। काफ़ी एस्टैब्लिश प्रोडक्ट है और काफ़ी फिनिश प्रोडक्ट है। ऐसा लग नहीं रहा है कि ये नए हैं, ऐप पर आए हैं। नए तो वैसे भी नहीं है, मतलब काफ़ी इन्होंने, इनकी टीम काफ़ी अच्छी है, प्रोडक्ट काफ़ी फिनिश्ड है। तो मेरे हिसाब से you can bet on this product. मैं खुद भी यहाँ पर ले लिया है, I am going to use it. अभी मैं यूज़ नहीं करूँगा लेकिन फ्यूचर के लिए मैंने यहाँ पर इसको ले लिया है। तो अगर आप लोग भी स्ट्रीम से हो, कभी सोच रहे हो फ्यूचर में भी, तो भी मेरे हिसाब से ले सकते हो, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। In fact you can resell it also. मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इसकी वैल्यू बढ़ेगी। So that is it for this one. Video अच्छा लगा तो थम्स अप दे दीजिएगा। Let me know your comments, your views in the comment section below. I will see you guys in the next one. Goodbye.